यदि एंड्रोपॉज का इलाज नहीं किया जाता है तो क्या होता है? हमारे पिछले वीडियो में हमने समझाया कि एंड्रोपॉज क्या है और वे चीजें जो ज्यादातर पुरुषों को इस स्थिति के बारे में नहीं पता थी। इसलिए यदि आपने इसे नहीं देखा है तो मेरा सुझाव है कि आप इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए जांचें। लिंक टिप्पणी अनुभाग में है। अब आइए संभावित स्वास्थ्य जोखिमों पर चर्चा करें यदि एंड्रोपॉज का इलाज नहीं किया जाता है। एक, जीवन की गुणवत्ता में कमी। थकान, कम कामेच्छा और मनोदशा में बदलाव जैसे एंड्रोपॉज के लक्षण एक आदमी के जीवन की गुणवत्ता को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकते हैं, जिससे कल्याण और संतुष्टि कम हो जाती है। दो, ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा बढ़ जाता है। टेस्टोस्टेरोन हड्डियों के घनत्व को बनाए रखने में एक भूमिका निभाता है और एंड्रोपॉज से जुड़े कम टेस्टोस्टेरोन का स्तर ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर के जोखिम को बढ़ा सकता है। ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी स्थिति है जहां आपकी हड्डियां पतली और कमजोर हो जाती हैं। नतीजतन वे फ्रैक्चर के लिए अधिक प्रवण होते हैं। तीन, दिल की समस्याएं। कम टेस्टोस्टेरोन का स्तर आपके रक्त में वसा को गड़बड़ कर सकता है, आपके शरीर को इंसुलिन के प्रति कम संवेदनशील बना सकता है और आपके अंगों के आसपास अधिक वसा पैदा कर सकता है। यह आपके रक्त वाहिकाओं को अच्छी तरह से काम करने के लिए भी कठिन बना सकता है, जो उच्च रक्तचाप, धमनी की रुकावट और अन्य हृदय मुद्दों के आपके जोखिम को बढ़ा सकता है। चार, मानसिक मुद्दे। कम टेस्टोस्टेरोन का स्तर मूड और संज्ञानात्मक समारोह को प्रभावित कर सकते हैं, संभावित अवसाद के लक्षण करने के लिए अग्रणी, चिंता और बिगड़ा संज्ञानात्मक प्रदर्शन अगर अनुपचारित छोड़ दिया। पाँच, यौन मुद्दे। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन और कामेच्छा में कमी एंड्रोपॉज के सामान्य लक्षण हैं। उपचार के बिना ये मुद्दे यौन कार्य और अंतरंगता को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। इसके लक्षणों को प्रबंधित करने और समग्र कल्याण में सुधार करने के लिए कुछ जीवन परिवर्तन करें जैसे नियमित व्यायाम, संतुलित आहार, पर्याप्त नींद, तनाव प्रबंधन और शराब का सेवन कम करना। क्या आपको संदेह है कि आपके पास एंड्रोपॉज है? आप किन संकेतों का अनुभव कर रहे हैं? इसे टिप्पणी अनुभाग में साझा करें।